वेल, MARICO एक कंपनी जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस के साथ आज अट्ठाईस इयर्स इनफैक्ट हो चुके हैं उस कंपनी को इंडिया में, और फ्रॉम अस्सी करोड़ कंपनी आज उसका साइज सिक्सटी फाइव हंड्रेड करोड़ रुपीस है। शेयर होल्डर्स के लिए बेहतरीन रिटर्न्स देखे गए हैं इस कंपनी के द्वारा। इनफैक्ट आगे भी बहुत प्रॉमिसिंग फ्यूचर दिख रहा है MARICO का, एंड उसके बारे में डिस्कस करेंगे और भी मैक्रो पिक्चर एंड आउटलुक की बात करेंगे। हमारे साथ जुड़ रहे हैं चेयरमैन ऑफ MARICO और फाउंडर ऑफ एसेंट फाउंडेशन, हम उसके बारे में भी बात करेंगे। यहाँ पर हर्ष मारीवाला, जो कि बिल्कुल भी कोई अनजान नहीं है, आपके इंट्रोडक्शन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। Mister Mariwala, thank you very much आपके टाइम के लिए। पहला सवाल सर मैं पूछना चाहती हूँ, क्योंकि जो एफ एम सी जी और जो कंजम्पशन स्टोरी इंडिया की, you know, जिस पे हर कोई बेट कर रहा है और एक्चुअली वही डिलीवर किया है जिस हिसाब से हमने ग्रोथ देखी है इकोनॉमी में, uh, आपका uh, क्या आउटलुक है uh, जिस हिसाब से आप कंजम्पशन स्टोरी के पैटर्न को देख रहे हैं, uh, और MARICO स्पेसिफिकली ने कितना कंट्रीब्यूट किया है?
देखिए, एक तो अ, हमारी इंडियन इकोनॉमी पिछले दो तीन साल में कई बड़े रिफॉर्म हुए हैं।
अप्स एंड डाउन्स जी।
अ, पहले डिमोनेटाइजेशन हुआ, उसके बाद में जी एस टी आया, वो उसके हिसाब से कई डिसरप्शन आ गए शॉर्ट टर्म में, मगर अभी वो हमारे पीछे हैं।
हम्म ओके,
तो मेरे हिसाब से अभी इकोनॉमी अच्छी चलनी चाहिए और डिमांड बढ़नी चाहिए, तो उसके हिसाब से एफ एम सी जी सेक्टर के लिए अच्छा होगा। हम देख रहे हैं कि रूरल एरिया में भी डिमांड अच्छी चल रही है। मानसून कहीं कहीं जगह पे ठीक नहीं है, मगर ओवरऑल बारिश आ रही है, जब वाटर प्रॉब्लम नहीं होगा।
हम्म
तो मेरे हिसाब से ये सब देख के पॉजिटिव साइन है और बढ़ने चाहिए इकोनॉमिक ग्रोथ, और उसका इम्पैक्ट हमारे सेक्टर पे भी आ सकता है।
पॉजिटिव साइंस दिख रहे हैं जी। हम्म
या हाँ
बिल्कुल, और सो ये पॉजिटिव और हेल्दी साइंस है, but sir because we talk always about the global setup and उसमें चैलेंजेस हमेशा होते हैं, uh, उस कॉन्टेक्स्ट में इंडिया कितना वल्नरेबल है, uh, जो जो वॉलेटिलिटी हम देख रहे हैं globally, be it currency, be it you know other geopolitical tensions and so on, the trade war की बात हो रही है, तो इन सब कॉन्टेक्स्ट में हम कितने अच्छे पोजीशन हैं?
हाँ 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 हाँ। देखिए, इंडिया एक तो बड़ी कंजम्पशन इकोनॉमी है ना।
जी।
इंडियन पॉपुलेशन इतना बड़ा है कि पॉपुलेशन से ही अच्छा कंजम्पशन मिलेगा।
हम्म हाँ।
तो इन पर्टिकुलर एफ एम सी जी sector पे इसका असर बहुत नहीं होगा, क्योंकि एट the most हमारा एक्सचेंज रेट गिरेगा डॉलर का, डॉलर के हिसाब से।
जी।
तो कई इंपोर्ट रॉ मटेरियल है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट बेस्ड कई रॉ मटेरियल है, उसका दाम शायद, कॉस्ट शायद बढ़ सकता है, मगर बाय एंड लार्ज मेरे हिसाब से इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा एफ एम सी सेक्टर पे।
जी। हम्म
आ, कई सेक्टर जो का इंपोर्ट ज़्यादा होते रहे या तो एक्सपोर्ट कर रहे हैं जहाँ कुछ ड्यूटी डाली सकती है, डाली जा सकती है, उस पर ज़्यादा असर हो सकता है।
हम्म उसका फर्क
मगर एफ एम सी जी पे मेरे हिसाब से असर बहुत कमती होगा।
जी। बट you know आपका you are not only a home grown brand, अब आप ग्लोबल ब्रांड और बहुत ही बड़े पैमाने में ग्रो कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ
उस कॉन्टेक्स्ट में जो करेंसी की हम मूवमेंट देख रहे हैं, आपके ग्लोबल सेल्स पे उस पर क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट हम देख सकते हैं?
हम्म,
क्योंकि जो वीकनेस है, अब हम करीब सत्तर पर आ गया है रुपी का ये, तो उसका आप शॉर्ट टर्म देखते हैं या उसका कुछ?
हाँ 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 नहीं, हम मेरे हमारे हिसाब से उसका असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम जहाँ भी हमारा ज़्यादा मैन्युफैक्च ज़्यादा बड़ी मार्केट है, Vietnam, Middle East, Egypt, South Africa, हमारा वहाँ लोकल प्रोडक्शन होता है, तो यहाँ से एक्सपोर्ट नहीं होता है, तो उसके हिसाब से हमारा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा उसमें।
जी अच्छा ठीक है। बट ग्लोबल ग्रोथ सर, अगर हम if I see your overall numbers तो इतना थोड़ा म्यूटेड ही कहा जाएगा, तीन percent if I am not wrong last अगर मैं नंबर्स देखूँ तो तो वो आ, कब आपको लगता है हेल्दी हो सकता है?
हाँ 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 थोड़ा आ, मेरे हिसाब से ग्लोबली इकोनॉमी देखनी पड़ती है कैसी कहीं इकोनॉमी, हमारी ज़्यादा प्रेजेंस है इमर्जिंग मार्केट में, तो मेरे हिसाब से वहाँ का भी ग्रोथ रेट शायद इम्प्रूव हो सकता है।
जी ओके, सो आपके कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं इन टर्म्स ऑफ कितना वैल्यू आप कर रहे हैं?
अभी मैं तो अब हम फ्यूचर एक्सपेक्टेशन नहीं देते हैं हम शेयर होल्डर के, क्योंकि हमारा वो पॉलिसी नहीं है, फ्यूचर गाइडेंस बोलते हैं, वो हम कभी देते नहीं है, तो उस हिसाब से मैं नहीं दे सकूँगा।
जी जी ऑफ कोर्स, हाँ हाँ ठीक है।
हाँ
बट आपके अगर मैं नंबर्स, I know आप डे टू डे इतना नंबर्स पे नहीं ये करते हैं, आपका मैक्रो व्यू रहता है, बट because context है, अगर हम रेवेन्यू ग्रोथ की बात करें बीस परसेंट हमने देखा, पैट केवल टेन परसेंट ही था।
हाँ हाँ
uh, आपने ओवरऑल वॉल्यूम गाइडेंस आठ से दस परसेंट रखी है।
हाँ
um, ये जो हम अभी चेंजेस और आपने जैसे बोला जी जी एस टी डिमोनेटाइजेशन हमारे पीछे है, तो ये नंबर्स जो है आपको लगता है इनसे बेटर हो सकता है या आप सस्टेन ही कर पाएंगे, मतलब जस्ट इंडस्ट्री के लिए?
हम्म वो मैं तो मेरे हिसाब से आपको MARICO के मैनेजमेंट से बात करना पड़ेगा, क्योंकि मैं डे टू डे मैनेजमेंट में नहीं हूँ, मैं सिर्फ चेयरमैन हूँ।
<laughs> जी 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 जी
तो मैनेजमेंट को बात करोगे तो उनसे ज़्यादा और एक्यूरेट आंसर मिल सकता है आपको।
नहीं, फेयर इनफ। तो ठीक है सर, रूरल ग्रोथ की आप बात की थी और मैं वो चाहती हूँ समझना because uh, हमारी बहुत ग्रोथ उधर से ही ज़्यादातर अभी पीछे पीछे देखने को मिली है, अर्बन में इतना डिमांड नहीं पिकअप हुआ है, उस पर आपका क्या व्यू और आउटलुक है?
हाँ हम्म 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 मेरे हिसाब से अर्बन में भी इम्प्रूव होएगी डिमांड, तो both urban and rural will do well. अभी थोड़ा रूरल अर्बन से बेटर है, मगर urban also should pick up over a period of time.
बेटर है, Okay राइट।
या
एंड जहाँ तक आपकी सेगमेंट लीडरशिप की बात है, and that you always focused on, and I think that is a good strategy to be in, उसमें आपने अभी जो हेयर सेगमेंट आपने लिया है और उसमें ही आप बहुत वैरायटी कर रहे हैं चीज़ें, uh, उसमें आपका क्या आउटलुक है सर?
हाँ हाँ हम्म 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 देखिए, एक तो जो भी हम करते हैं वहाँ हम मार्केट लीडर है, तो जो नए कुछ प्रोडक्ट हमने एक्वायर किए कि लॉन्च किए हेयर केयर सेगमेंट में, तो हमारा
फोकस।
फोकस होगा लीडरशिप तरफ।
हाँ, तो अभी आपको कहाँ लगता है the gaps are there जो आपको रियली उसमें और वर्क करके बढ़ना है? Because hair segment तो क्लियरली आपने you know डोमिनेट किया है।
हाँ, नहीं, हम हेयर केयर सेगमेंट में शैम्पू और कंडीशनर में नहीं है, हम ज़्यादा करके नरिशमेंट पोर्टफोलियो बोलते हैं, हेयर ऑयल्स है, हेयर सेरम्स है, हेयर फॉल सॉल्यूशंस है और हेयर जेल्स, स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स है, वहाँ पर हमारी प्रेजेंस है।
जी, नरिशमेंट या जी, एनरिचमेंट, हाँ,
तो शायद हमको इम्प्रूव करना होगा जो हेयर फॉल सॉल्यूशंस है वहाँ थोड़ा।
और वहाँ उसकी डिमांड भी क्योंकि बहुत ओवरऑल बढ़ रही है।
हाँ, बढ़ रही है। हाँ, या
Also sir copra prices, because वो भी बड़ा important part of your business है, और केरला से क्योंकि बहुत सोर्स होता है और अभी हमने देखा केरला में जो प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, उसका आपको लगता है वो मीडियम टर्म या बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है?
कोकोनट पे मानसून का असर नहीं होगा, केरला मानसून में इतना सब, क्योंकि कोकोनट ट्री है तो ग्राउंड क्रॉप होते हैं, जो पेपर होता है, प्लांटेशन और कहीं हो है, टी होता है, उस पर ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकता है।
अच्छा जी
और मेरे हिसाब से कोकोनट पे इम्पैक्ट नहीं आएगा मानसून का।
जी सर, ये इलेक्शन ईयर आने वाला है, way the economy has done, हमने uh, काफ़ी फिस्कल डेफिसिट को लेके बड़े कंसर्न्स you know अभी भी हैं मार्केट में, जबकि हमारी ग्रोथ ठीक है, इन्फ्लेशन भी to some extent government is cognizant, और उन्होंने अभी जो रीसेंट पॉलिसी में जो किया उसका सीधे ये है कि इन्फ्लेशन वो रोकने की कोशिश कर रहे हैं, बट अगेन उसमें चैलेंज हो जाता है कि ग्रोथ इम्पैक्ट हो सकती है।
करेक्ट, या
तो आप कैसे देखते हैं ये मूवमेंट्स गवर्नमेंट के?
मेरे हिसाब से इन्फ्लेशन थोड़ा बढ़ सकता है अभी के अभी से कंपेयर करें तो, क्योंकि तो एग्रीकल्चरल में मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ाए गए हैं और फ्यूल प्राइसेस have gone up, उसके ऊपर एक्सचेंज का इम्पैक्ट हो सकता है।
ओके
तो मेरे हिसाब से फ्यूचर में थोड़ा इन्फ्लेशन का रेट बढ़ सकता है।
ओके, एंड आपको जो इंटरेस्ट रेट और जो ग्रोथ पे थोड़ी सी जो लगाम लगी है with the way the government और आर बी आई ने जो किया है, उससे आप डिसअपॉइंटेड हैं या आपको लगता है कि
नहीं, अभी तो इन्फ्लेशन और interest rate, they have to contain inflation, तो इंटरेस्ट रेट तो शायद थोड़ा थोड़ा बढ़ भी सकता है इंटरेस्ट रेट भी।
डिस्पाइट that आप कह रहे हैं कि थोड़ा बढ़ सकता है? और फिस्कल डेफिसिट क्योंकि नहीं रीच हो पा रहा है, आपके लिए कितना बड़ा कंसर्न है सर इकोनॉमी के लिए? You think they will be able to manage it?
नहीं, वो I don't know, I am not an economist, but I think government in the last year of any election there is a slippage, so I don't know what will happen this year.
Sure sure. इस गवर्नमेंट के लिए सर सबसे ज़्यादा आपकी आपको क्या लगता है क्या महत्वपूर्ण पॉजिटिव इकोनॉमी बूस्टर जो हुआ? जी एस टी ऑफ course एक बड़ा है, बट उसके बियॉन्ड आपको क्या लगता है जो बहुत इंपॉर्टेंट है?
हाँ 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 एक तो कई स्टेप्स लिए गवर्नमेंट ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, हमें छोटे छोटे स्टेप्स है वो सब ऐड कर सकते हो तो फ़र्क पड़ता है।
और overall corruption level at the centre has gone down, which is also a very good thing.
हाँ
और कई गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिया है फार्मिंग सेक्टर के लिए और कई सेक्टर के लिए, स्वच्छ भारत, इंश्योरेंस फॉर पुअर, वो सब, हाउसिंग प्लान्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड्स, तो कई इनिशिएटिव लिए, उससे इकोनॉमी में अच्छा असर पड़ता है।
बट आपको लगता है sir the government has spread itself too thin, क्योंकि इतनी चीज़ें की हैं और somehow expectations have not been met?
हाँ,
I mean I talk to a lot of corporates like you who say कि you know बहुत अच्छे स्टेप्स हैं but you know somehow results आने में थोड़ी देरी हुई।
या या हाँ हाँ थोड़ी टाइम लगती है, मगर I think we have to wait and watch, we seeing that it's matter of time, results आएंगे।
जी सर, आपकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग अप्रोच टू एंटरप्रेन्योर्स जो है uh, उसमें बहुत uh, हम लोग देख रहे हैं, जुड़ रहे हैं साथ में।
हाँ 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 हम्म हम्म हाँ जी, हाँ हाँ
एसेंट फाउंडेशन जो आपने सेटअप किया है uh, उसके बारे में बताइए sir, because it's reaching its third year of of setup and more more than six yeah but you are now sort of scaling it up each year.
हाँ more than third year, six six year six year, correct. या
तो वो कहाँ पहुंची है अभी जर्नी और कितनी आगे जाएंगे उधर?
हमने बम्बई में पाँच छः साल पहले ये शुरू किया था, क्योंकि मेरे हिसाब से एंटरप्रेन्योर बहुत ऐड करते हैं वैल्यू सब स्टेक होल्डर के लिए, जॉब प्रोवाइड करते हैं, दूसरों को काम देते हैं, इकोनॉमी में कुछ भी इम्पैक्ट हो सकता है, तो उनको हम मदद करें आ, उनका बिजनेस चलाने के लिए अच्छी तरह से, तो उसका इम्पैक्ट ओवरऑल इकोनॉमी पे हो सकता है।
जी जी
तो वो ध्यान में रख के हमने ये एसेंट शुरू किया छः साल पहले, और ये ज़्यादा करके मीडियम साइज़ एंटरप्रेन्योर्स हैं, लार्ज साइज़ भी हो सकते हैं, स्मॉल भी हो सकते हैं। वो ज्वाइन किया है। अभी करीब हमारे पास आज आज की तारीख में about three hundred and sixty entrepreneurs है,
already जुड़े हैं। Okay, so you are helping them, you are
वो सब बम्बई में Bombay में, और उसका टर्नओवर और टोटल टर्नओवर सत्रह हज़ार करोड़ करीब ऐड करे, हाँ वो होता है।
अच्छा सेवनटीन थाउजेंड करोड़ जी।
और कई लोग को वो जॉब भी देते हैं, उसमें से विमेन एंटरप्रेन्योर दस टका है और फैमिली मैनेज है कुछ थर्टी थर्टी फोर परसेंट है।
हम्म हम्म
तो ये अभी अच्छी तरह से इस्टेब्लिश हो गया है एसेंट का जर्नी बम्बई में, और एंटरप्रेन्योर ऑल ओवर स्प्रेड है, ऑल ओवर इंडिया।
जी
तो हमने सोचा कि अभी टाइम आया है कि बम्बई के बाहर जाएं, तो वो सोच के हमने बोला कि कहाँ जाए, तो हमने सोचा कि एक अच्छी सिटी ले जाके जहाँ पर रिस्पॉन्स अच्छा आ सकता है, जहाँ एंटरप्रेन्योर कमिटेड होएंगे, क्योंकि ये थोड़ा टाइम देना पड़ेगा एंटरप्रेन्योर को, क्योंकि ये जो बोलते हैं पीयर लर्निंग प्लेटफॉर्म है, एंटरप्रेन्योर एक दूसरे के साथ मिल के सीख सकते हैं।
अच्छा। <laughs> राइट हम्म जी
तो Chennai is a good place in terms of overall ethics, governance, और हमने सोचा अब वहाँ जाएंगे हम।
hmm
और कई मीडियम साइज इंडस्ट्री है जो ऑटो इंडस्ट्री को वहाँ सपोर्ट करती है, तो स्प्रेड आउट है उनका, शायद बोलते हैं कि कई डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में।
राइट एग्जैक्टली हाँ हम्म
बैंगलोर ज़्यादा करके I T तरफ कंसंट्रेशन है, मगर Chennai is far more diverse kind of industry base and the trading base.
Correct. Chennai has a diverse ji
So मेरे हिसाब से वो अच्छा डिसीजन रहा कि चेन्नई जा, जाएंगे।
जी
दिल्ली को भी हमने स्टडी किया था, मगर दिल्ली में तो माइंड सेट थोड़ा अलग है ना तो
<laughs> But it's a good, so Chennai आपने अब नया स्टार्ट किया
हाँ, सो ना सो वो लॉन्च करेंगे अभी नेक्स्ट मंथ में।
जी। सो, अब ग्रोथ मतलब आप कैसे देख रहे हैं इसको, कितना बड़ा करेंगे? I am sure ये आपने जब स्टार्ट किया होगा तो with with a different intention on a small scale, but ये बहुत बढ़ गया है।
हाँ, या सो बट अभी तो बहुत स्कोप है।
हाँ,
um, कोई हमारे नया किया था शुरू तो हमने भी कुछ सीखा, एक दो साल शुरू करने के बाद में हम बराबर मैनेज नहीं किया पाया, मगर अभी अच्छी तरह से Execution हो रहा है।
you learn. जी
तो हम मुंबई में भी और मेंबर ऐड करते हैं, हर हर साल बीस पच्चीस मेंबर ऐड करते हैं। मुंबई पाँच सौ का टारगेट है हमारा, और चेन्नई शुरू करेंगे आइडियली हंड्रेड एंटरप्रेन्योर्स से।
जी। Wow, that's that's a big number sir.
या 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 या
आपको बहुत बहुत you know शुभकामनाएं इतने बड़े वेंचर के लिए।
thank you thank you. हाँ
ऑल्सो सर, क्योंकि आप इतने बड़े you know manage कर रहे हैं, ये एक बहुत अच्छा कॉज ऑफ हेल्पिंग एंटरप्रेन्योर्स और ऑल्सो चेयरमैन है इतने बड़े ग्रुप के, how do you manage your time?
हाँ हाँ हाँ।
आपको कैसे, कितना टाइम आप कहाँ देते हैं, और you have your grandchildren also, तो uh, कैसे समय आपका जाता है?
<laughs> So I think it ultimately सब कैसे प्लान करते हैं हम उस पर डिपेंड करता है, कैसे टैलेंट कैसी है हम।
जी
तो डे टू डे मैं निटी ग्रिटी में नहीं जाता हूँ ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ में, मगर अच्छी टैलेंट लेता हूँ, उनको क्लियर डायरेक्शन मिलता है कि ये करना है, और फिर मैं रिव्यू मीटिंग करता हूँ महीने में एक बार और रिव्यू करता हूँ कैसा प्रोग्रेस है।
जी जी हाँ।
तो उस तरह की स्टाइल से मैं मैनेज कर सकता हूँ।
तो अच्छे लीडर कैसे बने आपसे, कैसे मतलब you know ये सीखने जैसी चीज़ है।
<laughs> तो एक तो क्लैरिटी ऑफ थिंकिंग चाहिए, क्या करना है,
हाँ हाँ, फोकस चाहिए जी।
फोकस कहीं कम सी चीज़ करें मगर अच्छी तरह से करें, और अच्छी टीम चाहिए सबसे इम्पोर्टेंट।
अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट है ऑलवेज, बड़ी अच्छी टीम।
या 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 या
तो ग्रेट सर, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। All the very best for your future venture sir.
thank you.
Thank you, thanks so much.
Okay, thank you.